हेलो दोस्तों मैं आकाशगर्ग स्वागत करता हूँ आप सभी का इस वीडियो में और मैं आज आप सभी को LIC के एक नए इंशोरेंस प्लान अमरित बाल इंशोरेंस प्लान के बारे में बताने वाला हूँ जिसका प्लान नंबर है 874 LIC के तरफ से ये प्लान लौच किया गया है 16 फरवरी 2024 को अगर आप इस प्लान को बाय करना चाहते हैं तो 17 फरवरी 2024 के बाद आप इस इंशोरेंस प्लान को बाय कर सकते हैं यानि कि इसमें जो आपको benefit मिलते हैं या आपके बच्चे को benefit मिलते हैं वो यहाँ पर guaranteed होते हैं अगर हम LIC के बाकी child plan की बात करें तो उनमें आपको ये benefit नहीं मिलता हैं उनमें आपको bonus का amount मिलता हैं जो की guaranteed नहीं होता हैं दूसरी खासमत इस plan की यह है कि इसमें आप premium की payment ए benefit मिल जाता हैं जिसे हम premium waiver benefit rider कहते हैं यहाँ पर policy के दौरान बच्चे के father या mother जो भी परपोजर हैं उनके साथ कोई दुगटना हो जाती है तो उस case में जो बच्चे की policy है उसका premium माफ कर दिया जाता हैं तो अगर आप ये अपने बच्चे के लिए policy लेते हैं तो जरूर उ तो यहाँ पर सबसे पहले इस plan को लेने के लिए जो minimum age दी गई है वो यहाँ पर 30 दिन की दी गई हैं अगर आपकी बच्चे की उमर 30 दिन या 30 दिन से ज़्यादा की हो चुकी है तो आप अपने बच्चे के लिए ये insurance plan ले सकते हैं उसके बाद यहाँ पर बात आती है maximum age entry क यान की कितनी उमर तक के बच्चे इस insurance plan को ले पाएगे तो यहाँ पर 30 दिन के बच्चे से ले के 13 साल तक की उमर के बच्चों के लिए आप इस policy को buy कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर बात आती है premium paying term की यान की इसमें आपको कितने साल policy के premium की payment करनी होगी तो यहाँ पर आ जो कि है 5 साल का, 6 साल का या 7 साल का इन तीनों ही option में से कोई एक option आप चूज कर सकते हैं या तो आप 5 साल premium की payment कर सकते हैं या 6 साल या 7 साल इन में से जो option आप चूज करना चाहें वो कर सकते हैं इसके अलावे यहाँ पर जो दूसरा option है वो है single premium payment option का यहाँ पर जो लोग एक साथ policy के premium की payment करना चाहते हैं वो लोग इस option को choose कर सकते हैं जिसमें आपको one time policy के premium की payment करनी होगी जब भी आप policy लेते हैं उस time पर आपको ये amount एक साथ देना होगा उसके बाद यहाँ पर बात आती है policy term की यान कि कितने सालों तक आपको ये policy लेनी होगी तो अगर हम आप 10 साल की policy term ले सकते हैं उसके बीच की कोई भी policy term आप choose कर सकते हैं इसके अलावा अगर आपने single premium payment option चूज किया हैं तो उसमें आपको minimum 5 साल की policy term लेनी होगी और ज्याद से ज्यादा 25 साल की policy term आप single premium payment option में ले पाएगी तो आपको इन चीजों को ध्यान में रखते उसके बाद यहाँ पर बात आती है minimum sum assured की यानि कि इस policy में आप बीमा कम से कम कितने रुपे का ले सकते हैं तो वो amount यहाँ पर दिया गया है 2,00,00 रुपे का इसका मतलब यह नहीं है कि इसमें आपको 2,00,00 रुपे करने होगी इसके basis पर आपका जो insurance है वो यहाँ पर calculate किया जाता है या आपका जो premium है वो इसी के basis पर calculate किया जाता है उसके बाद यहाँ पर बात आती है maximum sum assured की यानि कि ज़्यादा से ज़्यादा बीमा आप इसमें कितने रुपे का ले सकते हैं तो उसके लिए यहाँ पर कोई भी limit नहीं है या आपकी income पर depend करता है कि LIC की तरफ से आपको कितना insurance मिलता है यह हमने बात की है कुछ conditions की जो कि आपको इस plan को लेते समय ध्यार में रखना होगा आईए अब एक example की मदद से इस पूरे insurance plan के benefits को समझती हैं तो example समझने के लिए हम मान लेते हैं कि आप basic समय शोड 5 लाख रुपे का लेना चाहती हैं यानि कि जो आपका insurance cover होगा वो 5 लाख रुपे का होगा उसके बाद हम मान लेते हैं कि जो बच्चे की age है वो यहाँ पर 5 साल की है और उसके बाद हमें यहाँ पर एक policy term भी select करनी होगी यान कि इतने सालों तक हमारा insurance cover रहेगा तो अभी हम मान लेते हैं कि आप 20 साल की policy term लेना चाहते हैं या 20 साल का insurance cover लेना चाहते हैं उसके बाद यहाँ पर हमें premium payment option select करना होगा तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमें इसमें दो option मिल जाती हैं एक है limited premium payment option और दूसरा है single premium payment option तो अभी के लिए हम मान लेते हैं कि आप limited premium payment option चूज करना चाहते हैं जिसमें हमें तीन option मिल जाते हैं पांस साल का, छे साल का और सास साल का तो इन तीनों ही option में से हम मान लेते हैं कि आप पांस साल के लिए policy के premium paying term को लेना चाहते हैं यानि कि इसमें जो आप policy का premium pay करेगे वो पांस सालों के दुरान policy का premium pay करेगे तो यहाँ पर हमारे example के according बच्चे के उमर 5 साल की हो चुकी है जब भी यहाँ पर आप policy लेते हैं उश टाइम पर आपको policy के premium की payment करनी होगी यहाँ पर हमारे example के according जो सालाना premium होगा वो होगा 99,625 रुपे और 1,100 रुपे यह जो मैंने आपको premium बताया है वो option 1 का बताया है और option 2 का बताया है अब यह option 1 क्या है और option 2 क्या है इसको हम death benefit को calculate करते समय दिहार में रखेगी यह जो मैंने आपको annual premium बताया है अगर आप इसको 6 मईने में, 3 मईने में या हर मईने पे करना चाहती है तो वो option भी यहाँ पर आपके पास available होता है तो यहाँ पर अभी बच्चे की उमर 5 साल की हो चुकी है आने वाले 5 सालों तक हमें अपने policy के premium की payment करनी होगी जो की सालाना हो सकता है 99,625 उर्पे यह जो हमारा time है 5 साल का वो हमारी premium paying time है जो की हमने choose की थी यह 5 साल पूरे होने के बाद बच्चे की age 10 साल की हो जाती है उसके बाद आपको आने वाले 15 सालों तक wait करना होगा जब यहाँ पर हमारे policy के 20 साल पूरे हो जाएगे तो उस time पर इस policy की maturity हो जाती है और उस time पर जो बच्चे की age होगी वो यहाँ पर 25 साल की हो जाती है यहाँ पर हमने 15 सालों के लिए wait इसलिए किया है क्योंकि हमारी जो policy term थी वो 20 साल की थी तो यहाँ पर total हमारे 20 साल पूरे होने के बाद ही इस policy की maturity होती है इसलिए हमने 5 साल पूरे होने के बाद 15 साल का wait किया है ये जो भी हमारी policy term है वो खतम होने के बाद ही हमारी policy की maturity होती है और उस टाइम पर maturity के समय हमे basic sum assured मिलता है और जो भी हमारी policy का guaranteed edition है वो भी हमें मिल जाता है या बच्चे को मिल जाता है अगर हमारे example के according हम basic sum assured देखते हैं तो वो हमारा यहां पर पांच लाख रुपे का हो जाता है उसके बाद हमें यहां पर guaranteed edition भी calculate करना होगा तो यहां पर यह जो policy है उसमें कहा गया है कि आप 1000 रुपे का sum assured लेती हैं तो उस पर आपको 80 रुपे का guaranteed edition मिलता है जो कि आपको हर साल मिलता रहेगा तो हमारा जो समय शोड है वो 5 लाख रुपे का है जिस पर हमें 1000 रुपे के sum रुपे का guaranteed edition मिलेगा तो यहां पर अगर हम एक साल का guaranteed edition calculate करते हैं वो total यहां पर 40,000 रुपे का हो जाता है और अगर हम यहां पर 20 साल का guaranteed edition calculate करते हैं जो कि हमारी policy term है तो उसके हिसाब से total हमारा guaranteed edition 8,000 रुपे का हो जाता है तो यहां पर अगर हम total maturity की बात करते हैं तो यहां पर basic समय शोड 5,000 रुपे का हो जाता है और 8,000 रुपे का guaranteed edition हो जाता है तो यह कुल मिला के हमें 13,000 रुपे का maturity amount इस policy से मिल जाता है तो यह हमने बात तब की है जब policy के दुरान कोई भी दुरगटना नहीं होती है आईए अब बात करते हैं कि अगर policy के दुरान बच्चे के साथ कोई दुरगटना हो जाती है तो उस case में बच्चे के parents को इस policy के क्या-क्या benefit मिलते हैं तो यहाँ पर अगर हम बात करें death की तो death के case में आप यहाँ पर ज़्यादा insurance cover भी ले सकते हैं और कम insurance cover भी ले सकते हैं यहाँ पर आपको limited premium payment option में भी दो option मिल जाते हैं और single premium payment में भी दो option मिल जाते हैं अगर हमारे example के according हम बात करें limited premium payment option की तो यहाँ पर आपको death benefit के दो option मिलती हैं एक है option 1 और एक है option 2 अगर आप कम insurance cover चाहते हैं तो आप option 1 ले सकते हैं और अगर आप ज़्यादा insurance cover चाहते हैं तो आप option 2 ले सकते हैं option 1 में कहा गया है कि अगर बच्चे की death हो जाती हैं तो आपको 7 times of analyze premium का insurance cover यहाँ पर मिलता है और option 2 में कहा गया है कि आपको 10 times आपके analyze premium का insurance cover मिलता हैं तो यहाँ पर यह totally आपको decide करना है कि आप कम insurance cover चाहते हैं या फिर ज़्यादा insurance cover चाहते हैं मैंने आपको जब premium बताया था तो आपको कहा था कि option 1 में अलग premium आता है और option 2 में अलग premium आता है तो जहाँ पर ज़्यादा insurance cover है वहाँ पर premium भी ज़्यादा होगा तो एक लाग सो रुपे का जो हमने premium पे किया था वो option 2 के लिए था और अगर आप option 1 चूज करते हैं तो आपक हमारे example को समझने के लिए अभी के लिए हम मान लेते हैं कि इसमें से आप option 1 चूज कर लेते हैं तो death benefit calculate करने के लिए हम मान लेते हैं जब policy का दसवा साल होता है उश टाइम पर इस बच्चे की death हो जाती है तो यहाँ पर death के case में some assured on death मिलता है और साथी साथ guaranteed edition मिलता है तो हमारे example के according अगर हम some assured on death की calculation करते हैं तो हमें अपने analyze premium का 7 times करना होगा जो की calculation आप screen पर देख सकती हैं साथी साथ हमें basic some assured भी देखना होगा जो की हमारी policy में 5 लाक रुपे का है इन दोनों ही value में से हमें देखना होगा कौन सा amount जादा है वही amount हमारा some assured on death माना जाएगा सा guarantee radiation भी add करेगी ताकि हम total death benefit को calculate कर सकें तो यहाँ पर हमारा जो annual premium है उसका 7 times करते हैं तो यहाँ पर 6,97,375 रुपे का amount आ जाता है जो की 5 लाक रुपे से जादा का है तो इसलिए जो हमारा some assured on death होगा वो 6,97,375 रुपे का होगा इसमें अगर हम 10 साल का guarantee radiation add करते हैं जो की 4 लाक रुपे का हो जाता है तो यह जो total हमारा death benefit होगा वो 10,97,375 रुपे का हो जाता है तो इस तरह से आप भी यहाँ पर जिस भी year में death हुई है उस year का death benefit खुद से calculate कर सकते हैं यह जो हमने यहाँ पर guaranteed addition add किया है उसकी calculation हम already जान चुके हैं जैसे हमने option 1 के death benefit की calculation की है ठीक इसी तरह से आप option 2 के death benefit की भी calculation कर सकते हैं जिसमें आपको केवल 10 times of analyze premium करना होगा जिसके मदद से आप असानी से death benefit की calculation कर पाएगी आईए अब इसी example को धियान में रखते हुए ही single premium payment option की भी बात करते हैं तो हमारे example के according हम मान लेती हैं 5 साल की उमर बच्चे की हो चुकी है और policy term 20 साल की लेना चाहते हैं और जो हमारे यहाँ पर basic सम्मिशोड है वो यहाँ पर 5 लाक रुपे का हो जाता है और अगर हम यहाँ पर premium paying term की बात करें तो यहाँ पर single premium payment term हम चूज करना चाहते हैं यानि कि policy के premium की payment हमें एक साथ करनी होगी तो यहाँ पर जब बच्चे क उम्र 5 साल की होगी उच टाइम policy लेते समय हमें policy का premium एक साथ पे करना होगा जो की one time premium होगा 3,89,225 रुपे या फिर 4,12,600 रुपे इसमें भी आपको दो option मिल जाते हैं option 3 और option 4 जिसके बारे में हम death benefit calculate करते समय जरूर ध्यान में रखेगे तो यहाँ पर अभी बच्चा 5 सा को हो चुका है policy लेते time आपको यहाँ पर premium की payment करनी होगी उसके बाद यहाँ पर आपको 20 सालों तक wait करना होगा जो भी हमारी policy time है उतने time तक आपको यहाँ पर wait करना है जब आपका यह waiting period खतम हो जाएगा और जब बच्चे की age 25 साल की पूरे हो जाएगी तो उस time पर इस policy क maturity हो जाती है और maturity के समय basic summer short मिलता है और guaranteed edition मिलता है basic summer short हमारी policy में है 5 लाख रुपे का और अगर हम 20 साल का guaranteed edition calculate करते हैं तो वो यहाँ पर 8 लाख रुपे का हो जाता है तो total maturity यहाँ पर भी 13 लाख रुपे की हो जाती है यह calculation बिलकुल वैसे ही है जैसे हमने अपने previous example में गटना हो जाती है तो उस case में यहाँ पर क्या benefit मिलते हैं तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पर दो option दिये गए है option 3 और option 4 यह option आपको single premium payment option में मिल जाती है तो अगर यहाँ पर आप कम insurance cover चाहते हैं तो option 3 ले सकते हैं और अगर ज्यादा insurance cover चाहते हैं तो आप option 4 ले सकते हैं option 3 में आपको 1.2 times मिलता है आपके single premium का insurance cover और अगर हम option 4 की बात करें तो उसमें आपके single premium का 10 times insurance cover मिलता है तो इसमें से जो भी आप option चूज करना चाहें वो कर सकते हैं अभी example को समझने के लिए हम मान लेते हैं कि आप इसमें option 3 चूज करना चाहते हैं औ और साथी साथ जितने साल भी policy चली है उसका guaranteed addition मिलता है तो यहाँ पर जो हमारा single premium है वो है 3,89,225 रुपे अगर हम इसका 1.2 times करती हैं तो यह जो total amount होगा वो हमारा 4,86,531 रुपे हो जाता है और इसके comparison में अगर हम basic sum assured अपना देखती हैं तो वो यहाँ पर 5,00,000 रुपे साथी साथ इसमें हम guaranteed addition भी add करेगे जो कि 10 साल का होगा 10 साल का guaranteed addition यहाँ पर हो जाता है 4,00,000 रुपे का तो यहाँ पर हम total death benefit देखती हैं तो वो यहाँ पर 9,00,000 रुपे का हो जाता है तो इस तरीके से आप भी यहाँ पर death calculation कर सकती हैं जितने साल भी आपकी policy चली है उतने साल का ही आपको यहाँ पर guaranteed addition add करना होगा जैसे हमने option 3 को चूज करके death benefit की calculation की है ठीक इसी तरह से आप option 4 में भी death benefit की calculation आसानी से कर सकती हैं इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप भी मेरी तरह whiteboard animation video create करना चाहते हैं तो मैंन आप सभी के लिए complete course बना दिया है जिसमें मैंने आपको सिखाया है कि इस तरीके की वीडियो आप कैसे create कर सकती हैं उस course का link आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगा महां से आप उसकी पूरी details चेक कर सकती हैं तो आईए अब जानते हैं कि इस plan में आपको और क्या-क्या benefit मिल जाती हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक optional rider मिलता है जो कि है premium waiver benefit rider तो यहाँ पर अगर आप अपने बच्चे के लिए policy लेना चाहते हैं तो उसमें आपको यह rider ज़रूर add कराना चाहिए इससे अगर आपके साथ कोई दुरुगटना हो जाती है तो उस case में पिरेड की यहाँ पर LIC की तरफ से आपको कुछ extra दिन दिये जाती हैं जिसमें आप बिना late face के policy के premium की payment कर सकती हैं तो यहाँ पर अगर आप मन्थली premium pay करती हैं तो उसमें आपको 15 दिन का grace time period मिल जाता है और मन्थली के अलावा अगर आप कोई और premium payment mode चूज करते हैं तो उसमें आपको 30 दिन का grace time period मिल जाता है उसके बाद यहाँ पर बात आती है loan की तो यहाँ पर अगर आपको पैसो की ज़रूरत हो जाती हैं तो आप insurance policy पर loan भी ले सकते हैं अगर यहाँ पर आपने limited premium payment option चूज किया है तो policy शुरू होने के दो साल बाद आप अपनी policy पर loan ले सकते हैं इसके अलावा अगर आपने single premium payment option चूज किया है तो policy के तीन महीने बाद भी आप अपनी policy पर loan ले पाएगे उसके बाद यहाँ पर बात आती है policy surrender की तो अगर आप अपनी policy को बंद कराना चाहते हैं तो आप अपनी policy को surrender कर सकते हैं अगर यहाँ पर आपने limited premium payment option अब भी भी आप अपनी policy को surrender कर सकते हैं और उस time जो भी उसकी surrender value होगी वो यहाँ पर आप ले सकते हैं policy को surrender कराते time आपके policy की क्या surrender value है वो आपको LIC branch से exact value पता चल जाती हैं तो यहाँ पर मैं उमीद करता हूँ कि आपको LIC के नए insurance plan अमरित बाल plan की सारी information मिल गई होगी फिर भी अगर आपको कोई doubt है तो वो आप मुझे से comment में पूछ सकते हैं तो यहाँ पर मैं उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आयोगी पसंद आये तो इस वीडियो के like जरूर कीजेगा साथी साथ आप हमारी चैनल को subscribe कर सकते हैं क्योंकि इस तरह की best videos मैं आ आप सभी के लिए लाता रहता हूं धन्यवाद